हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सब अच्छे होंगे। आज फिर से मैं kitchen के कुछ ऐसे हैक्स लेकर आई हूँ जो रोज़ाना काम में तो आते ही हैं, काम को तो आधा करते ही हैं, साथ ही साथ पैसा और टाइम दोनों की बचत कराते हैं। तो अगर आज का वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का मेरा पहला हैक इन नेल्स को लेकर है। आप भी देखते होंगे हम लोग के नेल्स खाना खाते वक्त या फिर काम करते वक्त, क्योंकि हम लोग हल्दी वगैरह सब छूते हैं तो हमारे नेल्स जो राइट हैंड्स के होते हैं वो येलो पड़ जाते हैं। कभी कभार इन खानों की वजह से, कभी कभी नेल पेंट की वजह से भी ये नाखून येलो पड़ जाते हैं। तो इस, ये जो येलो आ जाता है नाखून पर, उसको हटाने के लिए हम इन कॉलगेट का यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आपको अपने नेल्स पर कॉलगेट लगा लेना है और थोड़ी देर आप उसको रब करके आप 10 मिनट के लिए उसको छोड़ दें। और बहुत लोगों को पसंद होता है स्पून से खाना खाना, लेकिन हम लोग जैसे होते हैं तो क्या होता है, हम जब तक हम लोग अपने हाथ से खाना ना खा लें तब तक हम लोग का मन नहीं भरता है। तो इस तरीके से आप अपने नेल्स पर कॉलगेट लगाकर थोड़ी देर रब करने के बाद आप कॉटन से उसको हटा लीजिएगा। कॉटन को मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी भिगाया नहीं है पानी से, ये ड्राई कॉटन है, इसी से आप थोड़ी देर इसको अच्छे से रब करिए तो जो भी आपके नेल्स पर पीलापन आ गया होगा ना, वो बिल्कुल हट जाएगा। इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टेड हैक है। तो अगर ये हैक अच्छा लग रहा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो मेरा यहाँ पे नेल्स एकदम साफ़ हो चुके हैं, तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए देखते हैं आज का अगला हैक कौन सा है। हम लोग इस तरीके से कभी कभार आप लोग देखते होंगे खाने में थोड़ी सी कभी कभार किचकिच या थोड़ी सी मिट्टी टाइप की आ जाती है, तो हम लोग को पता नहीं चलता है कि ये कैसे, लेकिन जैसे हम लोग खाने में रखते हैं अजवाइन हो गई या जीरा हो गया, हम लोग मार्केट से ख़रीद के लेकर आते हैं और सीधे डायरेक्ट उसको डिब्बे में रख देते हैं, लेकिन ये किचकिच और बालू जो होता है ना वो इसी में आते हैं। तो इसको दूर करने के लिए आप क्या करिएगा, जब भी आप इस तरीके से मार्केट से ख़रीद के लेकर आए ना तो इसको ना चलनी से आप इस तरीके से, जो चाय वाली छन्नी आती है ना, उससे आप इस तरीके से छान लेंगे ना तो उसकी जो भी अंदर की डस्ट होगी, जो भी गंदगी होगी, वो सब निकल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने जो मैंने डिब्बा में कंटेनर में रखा था वो मैंने पूरा यहाँ पे मैं चाल के दिखा रही हूँ, क्योंकि जो भी जो वो बालू और मिट्टी वगैरह होती है ना वो नीचे ही जाके बैठ जाती है। तो जब तक नीचे वाला पार्ट हम उसको नहीं चालेंगे तब तक सारी गंदगी नहीं निकलेगी। तो आप देख सकते हो उसमें से अजवाइन में से कितनी ज़्यादा गंदगी निकली है। अगर ये थोड़ा सा छोटा सा अगर हम काम ना करें तो हमारा पूरा खाना बर्बाद हो जाता है। तो आपसे आप जब भी इस तरीके का जीरा या पैकेट वाला कोई भी अगर सामान इस तरीके का में ही सामान लेकर आते हैं तो आप उसको ज़रूर चालें। और क्या होता है, ये पैकेट में पैक होने से पहले तो ये खुला ही रहता है, तो इसमें बहुत सारे हवा के द्वारा गंदगी आ जाती है। तो देखते हैं अगला हैक कौन सा है। हम लोग इस तरीके से साबुन यूज़ करते हैं डेली अपने घर में, तो इसका भी एक मैं बहुत अच्छा आपके लिए हैक लेकर आई हूँ जो आपको बेहद ही पसंद आएगा। तो आप इस तरीके से ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा साबुन ले, आपके घर में अगर छोटे-छोटे टुकड़े हैं आप उनको भी लेकर ये बना सकते हैं।
तो आपको लेना है ग्रेटर और इस तरीके से साबुन, और साबुन को आप इस तरीके से ग्रेट कर लें। तो क्या होता है, जो हमारे साबुन के जो छोटे छोटे टुकड़े बच जाते हैं उसको तो हम लोग फेंक ही देते हैं, या फिर साबुन में अगर हम लोग उसको चिपका कर अगर यूज़ करते भी हैं तो बार बार वो निकल जाता है, जिससे हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो उससे अगर हम उसकी जगह जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उसका ये सॉल्यूशन बना लें तो बहुत ही यूज़फुल होगा। तो यहाँ पर मैंने आधा साबुन लगभग ग्रेट कर लिया है। उसके बाद ले लिया है एक बाउल में पानी। ये गुनगुना पानी नहीं है, गुनगुना से थोड़ा सा ऊपर स्टेज पर पानी है, थोड़ा सा ज़्यादा गर्म है, ताकि अच्छे से ये जो हमारा साबुन ग्रेट किया हुआ है ना वो उसमें डिज़ोल्व हो जाए। तो आप थोड़ी देर इस तरीके से चम्मच से हिलाएंगे ना तो वो पूरा अच्छे से उसमें डिज़ोल्व हो जाएगा। आप देख सकते हैं अभी ये थोड़ा सा पतला है, लेकिन आप इसको थोड़ी देर जैसे ये ठंडा होता जाएगा ना ये थोड़ा सा थिक होता जाएगा। तो आप देखिए जैसे ये यहाँ पर ये थिक हो गया हुआ है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, एक आपके पास कोई भी डिब्बा हो आप उसमें कंटेनर में रख लें। अगर आपके पास हैंड वॉश का इस तरीके से खाली एक डिब्बा है तो आप उसमें लेकर रख दें। तो यहाँ पर मैं ढक्कन खोल के इस जितना भी मैंने ये सॉल्यूशन बनाया है इस ढक्कन में, इस डिब्बा में मैं रख दूँगी। तो ये हमारा एक बहुत ही अच्छा घरेलू बिना कॉस्ट के एक अच्छा खासा हैंड वॉश बन के तैयार हो जाएगा, जो भी हम टुकड़े जो फेंकने वाले हैं उनसे। तो इसमें ना कोई आपका खर्चा है ना कुछ। और जो हम लोग मार्केट से हैंड वॉश ख़रीद के लेकर आते हैं, आप खुद ही जानते हैं वो कितना कॉस्टली पड़ता है। तो ये बिना कोई कॉस्ट के और जो बर्बाद साबुन हो रहा है उस साबुन से हम इतना अच्छा हैंड वॉश बना के तैयार कर सकते हैं। आप इसकी थिकनेस दे सकते हैं कि हम लोग जो मार्केट से हैंड वॉश ख़रीद के लाते हैं ना वो बिल्कुल वैसा ही है। और हम लोग इसको आराम से kitchen में रख सकते हैं, सिंक के पास। आपको जब भी हेल्प धोना हो अपने हाथ आराम से आप इससे धो सकते हैं। तो हम लोग का खुद का घरेलू उपाय से बनाया हुआ ये हैंड वॉश आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। तो चलिए देखते हैं अगला हैक कौन सा है।
अभी बहुत अच्छे अच्छे लीची मार्केट में आगे हुए हैं और सबको लीची पसंद होती है, सब लोग खाना बहुत पसंद करते हैं। लेकिन आप जब भी इस तरीके से लीची लेकर आएँ घर पर तो इसको डायरेक्ट मत खाइएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे केमिकल्स वगैरह पड़ के ही ये पके रहते हैं। क्योंकि अगर हम वैसे ही डायरेक्ट खा लेंगे तो इसमें कि जो भी केमिकल वगैरह है वो हमारे शरीर में जाएगी और बहुत ही ज़्यादा हम लोग को नुकसान पहुंचाएगी। तो इसको आप जब भी लेकर आए ना तो इस तरीके से किसी भी बर्तन में पानी रख कर उसमें इन लीची को अच्छे से डुबा दे, लगभग दो चार घंटे के लिए, हो सके तो ओवरनाइट के लिए भी रख कर तब आप खाएं। और इसका जो ये ऊपर वाला पार्ट होता है ना, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा थोड़े थोड़े कभी कभी एक एक कीड़े होते हैं, तो अगर उसको आप ध्यान से खाइएगा, क्योंकि बच्चे वगैरह अगर ऐसे ही खा लेते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा ख़राबी करता है। तो देखते हैं अगला हैक कौन सा है।
इस तरीके से दाल वगैरह जो होते हैं कि अभी बरसात के जैसे सीज़न आ गया तो बहुत जल्दी इसमें कीड़े और घुन वगैरह लग जाते हैं। तो इसको दूर करने के लिए पुराने ज़माने में जैसे दादी नानियाँ जो होती थी, वो काफ़ी दिन तक हमारे पुराने टाइम में दाल वगैरह है ना सालों साल चलते थे। तो उसको वो क्या करती थी, ये जो दाल वगैरह होता था ना, इसमें वो थोड़ा सा सरसों तेल मिला के देती थी। मिलाने के बाद उसको अच्छे से रख देती थी और एक अच्छे सा air container air tight container में वो उसको रखती थी ताकि वो बहुत अच्छे से बहुत दिन तक चले। और इसके बाद इसको सरसों तेल मिलाने के बाद सीधे इसको रखना नहीं है, इसको आप ज़रूर एक आध बार धूप भी लगाते रहें थोड़े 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 दिन पर। तो क्या होता है, ये जल्दी ख़राब भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा दिन तक चलता है। तो पुराने ज़माने में जब इस तरीके से रखा जाता था तो ज़रूर कुछ ना कुछ तो बात रहती ही होगी जो इस टिप्स सबको फॉलो किया जाता था। तो अगर आप भी इन टिप्स को फॉलो करिएगा तो आपकी भी जो दाल और चावल वगैरह है वो बहुत दिन तक चलेंगे। तो आज की वीडियो में आपको कौन सा हैक सबसे ज़्यादा पसंद आया है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको आज का वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपका वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय।